आप सब लोगों को हमारे YouTube channel के एक नए और फ्रेश वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में हम रामायण से संबंधित 100 महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर के बारे में जानेंगे जो आपके आने वाले कई परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए, आप 100 महत्वपूर्ण प्रश्न का उत्तर जान लोगे। और आप वीडियो सही से देख रहे हो या नहीं देख रहे हो, ये आप वीडियो खत्म होने के बाद हम आपसे पांच महत्वपूर्ण प्रश्न पूछेंगे। अगर आपने उसका उत्तर सही से दे दिया तो हमें लगेगा कि आप ये वीडियो देख लिए हो। तो चलो ये वीडियो शुरू करते हैं। तो ऐसे ही हम इस वीडियो के माध्यम से 100 महत्वपूर्ण रामायण के प्रश्न के बारे में जानेंगे। ये रहा पहला सवाल, रामायण किस धर्म का एक महान ग्रंथ है? इसका उत्तर है हिंदू धर्म। तो रामायण हिंदू धर्म का एक महान ग्रंथ है। ये रहा दूसरा सवाल, रामायण किसके द्वारा लिखा गया था? इसका उत्तर है वाल्मीकि। तो महर्षि वाल्मीकि जी के द्वारा रामायण लिखा गया था। ये रहा तीसरा सवाल, पहले रामायण किस भाषा में लिखा गया था? इसका उत्तर है संस्कृत, जो कि महर्षि वाल्मीकि जी ने पहले रामायण को संस्कृत भाषा में लिखा था। ये रहा चौथा सवाल, रामायण के लेखक वाल्मीकि जी को किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर है आदि कवि। तो रामायण के लेखक वाल्मीकि जी को आदि कवि के नाम से जाना जाता है। ये रहा पांचवा सवाल, रामायण महाकाव्य में कितने श्लोक है? इसका उत्तर है छब्बीस हजार। तो रामायण महाकाव्य जो कि हिंदू धर्म का एक महान ग्रंथ है, उसमें छब्बीस हजार से श्लोक है। आपने तो जान लिया कि रामायण में कुल छब्बीस हजार श्लोक है, पर यह रहा छठा सवाल, रामायण महाकाव्य में कुल कितने अध्याय हैं? इसका उत्तर है सात। तो रामायण महाकाव्य में कुल सात अध्याय हैं। ये रहा सातवां सवाल, रामायण में अध्याय किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर है कांड। तो रामायण में सात अध्याय सात कांड के नाम से जाना जाता है। ये रहा आठवां सवाल, भारतीय कालगणना अनुसार समय को कितने युग में बांटा गया है? इसका उत्तर है चार युग। तो भारतीय कालगणना अनुसार समय को चार युग में बांटा गया है। ये रहा नौवां सवाल, भारतीय कालगणना अनुसार चार युग का नाम क्या है? इसका उत्तर है सत्ययुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग। ये रहा दसवां सवाल, रामायण का समय किस युग से जाना जाता है? इसका उत्तर है त्रेता युग। तो रामायण का समय त्रेता युग के नाम से जाना जाता है। ये रहा ग्यारहवां सवाल, रामायण का त्रेता युग कितने वर्ष का था?
इसका उत्तर है बारह लाख छियानवे हजार। तो रामायण का त्रेता युग कुल बारह लाख छियानवे हजार वर्ष का था। ये रहा अगला सवाल, सर्वप्रथम किसने किसको राम कथा सुनाया था? इसका उत्तर है भगवान शंकर, जो कि भगवान शिव ने माता पार्वती को पहले राम कथा सुनाया था। ये रहा तेरहवां सवाल, राम कथा पहले सुनने वाला कौवा किस रूप से जन्म लिया था? इसका उत्तर है काकभुसुंडी। तो राम कथा पहले सुनने वाला कौवा काकभुसुंडी के रूप में जन्म लिया था। ये रहा चौदहवां सवाल, किस रामायण को विश्व का सर्वप्रथम रामायण कहा जाता है? इसका उत्तर है अध्यात्म रामायण। तो अध्यात्म रामायण को विश्व का सर्वप्रथम रामायण कहा जाता है। ये रहा पंद्रहवां सवाल, रामायण के लेखक वाल्मीकि ऋषि बनने से पहले क्या थे? इसका उत्तर है दस्यु यानी चोर। तो वाल्मीकि ऋषि बनने से पहले दस्यु थे। ये रहा सोलहवां सवाल, वाल्मीकि के द्वारा श्लोकबद्ध राम कथा को किस रामायण के नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर है वाल्मीकि रामायण। तो वाल्मीकि के द्वारा श्लोकबद्ध राम कथा को वाल्मीकि रामायण के नाम से जाना जाता है। ये रहा सत्रहवां सवाल, वाल्मीकि रामायण को और किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर है आदि रामायण। तो वाल्मीकि रामायण को आदि रामायण के नाम से जाना जाता है। ये रहा अठारहवां सवाल, रामचरितमानस को किसने लिखा था? इसका उत्तर है तुलसीदास। तो रामचरितमानस को तुलसीदास जी ने लिखा था। ये रहा उन्नीसवां सवाल, रामचरितमानस में किसके बारे में लिखा गया है? इसका उत्तर है भगवान श्री राम जी के कल्याणकारी कथा। ये रहा बीसवां सवाल, रामचरितमानस ग्रंथ को और किस नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर है तुलसी रामायण। तो रामचरितमानस ग्रंथ को तुलसीदास जी ने लिखा था, इसीलिए इस ग्रंथ को तुलसी रामायण के नाम से जाना जाता है। ये रहा इक्कीसवां सवाल, हिंदू शास्त्र के अनुसार भगवान राम किस भगवान के अवतार थे? इसका उत्तर है भगवान विष्णु। तो हिंदू शास्त्र के अनुसार भगवान राम भगवान विष्णु के अवतार थे। ये रहा बाईसवां सवाल, रामायण में भगवान राम ने लंका के किस राजा का वध किया था? इसका उत्तर है राजा रावण। तो लंका के राजा रावण को रामायण में भगवान राम जी ने वध किया था। ये रहा तेईसवां सवाल, रामायण का सबसे पहले अध्याय किस कांड के नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर है बालकांड। आपने तो जान लिया कि रामायण में सात अध्याय हैं जो कि सात कांड के नाम से जाने जाते हैं, और इसका पहला कांड का नाम है बालकांड। ये रहा चौबीसवां सवाल, रामायण में सात अध्याय यानी सात कांड का नाम क्या है?
तो आपने तो जाना ही होगा कि रामायण में सात अध्याय हैं जो कि सात कांड के नाम से जाने जाते हैं, और वो सात कांड का नाम है बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तरकांड। ये आप, आप लोग याद रख लो, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये रहा पच्चीसवां सवाल, भगवान राम का मुलाकात हनुमान जी से हुआ था, ये किस अध्याय में लिखा गया है? इसका उत्तर है किष्किंधा कांड। तो भगवान राम का मुलाकात हनुमान जी से हुआ था, ये किष्किंधा कांड अध्याय में लिखा गया है। ये रहा छब्बीसवां सवाल, रामकथा का सबसे अंतिम कांड का नाम क्या है? इसका उत्तर है उत्तरकांड। तो रामकथा का सबसे अंतिम कांड का नाम है उत्तरकांड। ये रहा सत्ताईसवां सवाल, रामायण में राजा दशरथ किस नगरी के राजा थे? इसका उत्तर है अयोध्या नगरी। तो रामायण में राजा दशरथ अयोध्या नगरी के राजा थे। ये रहा अट्ठाईसवां सवाल, राजा दशरथ किस वंश के राजा थे? इसका उत्तर है रघुवंश। तो राजा दशरथ रघुवंश के राजा थे। ये रहा उनतीसवां सवाल, राजा दशरथ संतान प्राप्ति हेतु किस यज्ञ करवाया था? इसका उत्तर है पुत्र कामेष्टि योग यज्ञ। तो राजा दशरथ संतान प्राप्ति हेतु पुत्र कामेष्टि यज्ञ करवाया था। ये रहा तीसवां सवाल, राजा दशरथ के मुख्य गुरु का नाम क्या है? इसका उत्तर है गुरु वशिष्ठ। तो राजा दशरथ के मुख्य गुरु का नाम है गुरु वशिष्ठ। ये रहा इकतीसवां सवाल, पुत्र कामेष्टि यज्ञ को किस ऋषि ने संपन्न किए थे? इसका उत्तर है श्रृंगी ऋषि। ये रहा बत्तीसवां सवाल, राजा दशरथ के मुख्य पत्नियों के नाम क्या है? इसका उत्तर है रानी कौशल्या, रानी कैकेयी, रानी सुमित्रा। तो ये तीन राजा दशरथ के प्रमुख पत्नियां थे। ये रहा तैतीसवां सवाल, पुत्र कामेष्टि यज्ञ के बाद रानी कौशल्या ने किस संतान को जन्म दिया था? इसका उत्तर है भगवान राम जी को। ये रहा चौंतीसवां सवाल, पुत्र कामेष्टि यज्ञ के बाद रानी कैकेयी किस संतान को जन्म दिया था? इसका उत्तर है भरत। तो पुत्र कामेष्टि यज्ञ के बाद रानी कैकेयी भरत संतान को जन्म दिया था। ये रहा पैंतीसवां सवाल, पुत्र कामेष्टि यज्ञ के बाद रानी सुमित्रा किस संतान को जन्म दिया था?
इसका उत्तर है लक्ष्मण और शत्रुघ्न। ये रहा छत्तीसवां सवाल, राम और लक्ष्मण बड़े होने पर किस ऋषि ने उन्हें अपने साथ ले लिए थे? इसका उत्तर है ऋषि विश्वामित्र। ये रहा अगला सवाल, ताड़का राक्षस को किस भगवान ने मारा था? इसका उत्तर है भगवान श्री राम। तो ताड़का राक्षस को भगवान श्री राम जी ने मारा था। ये रहा अड़तीसवां सवाल, राजा जनक किस नगरी के राजा थे? इसका उत्तर है मिथिला, जो कि जनकपुर के नाम से जाना जाता है। तो राजा जनक मिथिला नगरी के राजा थे। ये रहा उनतालीसवां सवाल, राजा जनक किस यज्ञ का आयोजन किए थे जिसमें विश्वामित्र राम और लक्ष्मण को लेके मिथिला गए थे? इसका उत्तर है धनुष यज्ञ। ये रहा चालीसवां सवाल, मिथिला में किस माता का स्वयंवर चल रहा था? इसका उत्तर है माता सीता, जो कि भगवान राम जी के पत्नी बनी आखिर में। ये रहा इकतालीसवां सवाल, लक्ष्मण के पत्नी का नाम क्या है? इसका उत्तर है उर्मिला। तो लक्ष्मण जी के पत्नी का नाम है उर्मिला। ये रहा बयालीसवां सवाल, भरत किसको विवाह किए थे? इसका उत्तर है मांडवी। तो भरत मांडवी को विवाह किए थे। ये रहा तैयालीसवां सवाल, रानी सुमित्रा के पुत्र शत्रुघ्न किसको विवाह किए थे? इसका उत्तर है श्रुतकीर्ति। तो रानी सुमित्रा के पुत्र शत्रुघ्न श्रुतकीर्ति को विवाह किए थे। ये रहा चौवालीसवां सवाल, किस रानी के वरदान के वजह से भगवान राम जी को वनवास जाना पड़ा? इसका उत्तर है रानी कैकेयी। तो रानी कैकेयी के वरदान के वजह से भगवान राम जी को वनवास जाना पड़ा। ये रहा अगला सवाल, भगवान राम को कितने वर्ष का वनवास करना पड़ा था? इसका उत्तर है चौदह वर्ष यानी फोर्टीन इयर्स। तो रानी कैकेयी के वरदान के अनुसार भगवान राम जी को चौदह साल के लिए वनवास जाना पड़ा था। ये रहा अगला सवाल, भगवान राम जी के साथ और किस किस ने वनवास गए थे? इसका उत्तर है माता सीता और लक्ष्मण। तो भगवान राम जी के साथ माता सीता और लक्ष्मण वनवास गए थे। ये रहा अगला सवाल, कौन से है जगह पर भगवान राम ने भरद्वाज मुनि से मिले थे? इसका उत्तर है प्रयाग में। तो प्रयाग में भगवान राम जी ने भरद्वाज मुनि से मिले थे। ये रहा अगला सवाल, भगवान राम जी का जटायु से मुलाकात पहले कौन से वन में हुआ था?
इसका उत्तर है दंडक वन। तो भगवान राम जी का जटायु से पहले मुलाकात दंडक वन में हुआ था। ये रहा अगला सवाल, पंचवटी वन में लक्ष्मण किसके नाक काट दिए थे? इसका उत्तर है रावण की बहन शूर्पणखा। तो रावण की बहन शूर्पणखा का नाक पंचवटी वन में लक्ष्मण जी ने काट दिए थे। ये रहा पचासवां सवाल, शूर्पणखा ने लक्ष्मण का बदला लेने के लिए किसका सहायता मांगी थी? इसका उत्तर है खरदूषण। तो लक्ष्मण का बदला लेने के लिए शूर्पणखा ने खरदूषण का सहायता मांगी थी। हम लोगों ने वीडियो के आधे में पहुंच गए हैं। अगर आप लोग रेस्ट करना चाहते हो तो रेस्ट कर लो, पर यह वीडियो पूरा पूरा जरूर देख लो, क्योंकि और भी 50 महत्वपूर्ण प्रश्न का उत्तर हमने डिस्कस किया है। ये रहा अगला सवाल, रावण ने अपना बहन की बदला लेने के लिए किसको स्वर्ण मृग के रूप में भगवान राम के पास भेजा था? इसका उत्तर है मारीच। ये रहा अगला सवाल, रावण किस नारी का अपहरण करके लंका ले जा रहा था? इसका उत्तर है माता सीता। तो रावण माता सीता का अपहरण करके लंका ले जा रहा था। ये रहा अगला सवाल, माता सीता को बचाने के लिए कौन रावण के साथ लड़ाई करने आया था? इसका उत्तर है जटायु। तो माता सीता को अपहरण करके ले जा रहा था रावण और उसके साथ जटायु का लड़ाई हुआ था। ये रहा अगला सवाल, भगवान राम किस माता का खाए हुए झूठे बेरे खाए थे? इसका उत्तर है माता सबरी। तो भगवान राम माता सबरी के खाए हुए झूठे बेरे खाए थे। ये रहा अगला सवाल, सुग्रीव वानर कौन से पर्वत में रह रहा था? इसका उत्तर है ऋष्यमूक पर्वत। सुग्रीव का भाई का नाम क्या था? इसका उत्तर है बाली। तो सुग्रीव का भाई का नाम था बाली। ये रहा अगला सवाल, सुग्रीव के कहना मानकर किसने बाली का वध किया था? इसका उत्तर है भगवान श्री राम। तो सुग्रीव का कहना मानकर भगवान श्री राम जी ने बाली का वध किया था। ये रहा अगला सवाल, राम ने बाली का हत्या करके कौन सा राज्य सुग्रीव को दिया था? इसका उत्तर है किष्किंधा राज्य। तो राम ने बाली का हत्या करके किष्किंधा राज्य सुग्रीव को दिया था। ये रहा उनसठवां सवाल, तो सुग्रीव को किष्किंधा राज्य देने के बाद किष्किंधा राज्य का युवराज पद किसको दिया गया था? इसका उत्तर है अंगद। तो बाली के पुत्र अंगद को किष्किंधा राज्य का युवराज पद दिया गया था। ये रहा साठवां सवाल, अंगद किस बानर का पुत्र था?
इसका उत्तर है बाली। तो अंगद बाली वानर का पुत्र था। ये रहा इकसठवां सवाल, माता सीता की खोज के लिए सुग्रीव किसको भगवान राम के साथ भेजा था? इसका उत्तर है वानर दल। तो सुग्रीव के वानर दल को भगवान राम के साथ भेजा था ताकि वो माता सीता की खोज कर पाए। ये रहा अगला सवाल, किसने वानर दल को बताया था कि रावण ने सीता को अशोक वाटिका में रखा है? इसका उत्तर है संपाति, जो कि जटायु का भाई था। वो वो वानर दल को बताया था कि रावण ने सीता को अशोक वाटिका में रखा है। ये रहा अगला सवाल, किस वानर ने हनुमान को समुद्र लांघने के लिए उत्साहित किया था? इसका उत्तर है जाम्बवंत। तो जाम्बवंत वानर ने हनुमान को समुद्र लांघने के लिए उत्साहित किया था। ये रहा चौसठवां सवाल, किस अध्याय में हनुमान का लंका जाने वाला बोला गया है? इसका उत्तर है सुंदरकांड। तो सुंदरकांड में हनुमान जी का लंका जाने वाला विषय बोला गया है। ये रहा क्वेश्चन नंबर 65, किस राक्षस पर प्रहार करके हनुमान जी लंका में प्रवेश किए थे? इसका उत्तर है लंकिनी। तो लंकिनी राक्षस पर प्रहार करके हनुमान जी लंका में प्रवेश किए थे। ये रहा छसठवां सवाल, रावण माता सीता को लंका में कहाँ रखा था? इसका उत्तर है अशोक वाटिका। तो रावण माता सीता को लंका के अशोक वाटिका में रखा था। ये रहा अगला सवाल, अशोक वाटिका में माता सीता का ख्याल कौन रख रहा था? इसका उत्तर है त्रिजटा। तो अशोक वाटिका में माता सीता का ख्याल त्रिजटा रखा रहा था। ये रहा क्वेश्चन नंबर 68, हनुमान अशोक वाटिका में प्रवेश करके किसका वध किया था? इसका उत्तर है रावण के पुत्र अक्षय कुमार। तो हनुमान अशोक वाटिका में प्रवेश करके रावण के पुत्र अक्षय कुमार का वध किया था। ये रहा अगला सवाल, किसने हनुमान जी को अशोक वाटिका में नागपास में बांध लिया था? इसका उत्तर है मेघनाद। तो रावण के पुत्र मेघनाद ने हनुमान जी को अशोक वाटिका में नागपास में बांध लिया था। ये रहा सत्तरवां सवाल, हनुमान अशोक वाटिका में माता सीता से मिलने के बाद उनको क्या दिया था? इसका उत्तर है भगवान राम की मुद्रिका। तो हनुमान अशोक वाटिका में माता सीता से मिलने के बाद भगवान राम जी का मुद्रिका माता सीता को दिया था। ये रहा अगला सवाल, राम की मुद्रिका पाने के बाद माता सीता ने हनुमान जी को क्या दिया था? इसका उत्तर है चूड़ामणि। तो राम की मुद्रिका पाने के बाद माता सीता ने अपना चूड़ामणि हनुमान जी को दिया था।
रावण अपने किस भाई के ऊपर गुस्सा होके उनसे लंका से निकाल दिया था? इसका उत्तर है विभीषण। रावण के भाई विभीषण राम भगवान राम जी का बड़ा भक्त था, इसीलिए रावण क्रोधित होके विभीषण को अपने लंका से निकाल दिया था। लंका से निकलने के बाद विभीषण किसके शरण में आ गया था? इसका उत्तर है भगवान श्री राम। तो लंका से निकलने के बाद विभीषण भगवान श्री राम के शरण में आ गया था। ये रहा अगला सवाल, भगवान राम किसके सहायता से समुद्र के ऊपर पुल बनवाया था ताकि वो लंका जा सके? इसका उत्तर है नल और नील, दो बानर जिसके सहायता से भगवान राम समुद्र के ऊपर पुल बनवाए थे। ये रहा अगला सवाल, भगवान राम किसके मूर्ति स्थापना करके पुल के द्वारा लंका के ओर चले? इसका उत्तर है श्री रामेश्वर। तो भगवान राम श्री रामेश्वर की मूर्ति स्थापना करके पुल के द्वारा लंका के ओर चले। ये रहा अगला सवाल, भगवान राम लंका में आने के बाद कौन से पर्वत पर रहने लगे? इसका उत्तर है सुबेल पर्वत। तो भगवान राम लंका में आने के बाद सुबेल पर्वत पर रहने लगे। ये रहा अगला सवाल, किसने राम के दूत बनकर रावण को भगवान राम के शरण में आने के लिए बोला था? इसका उत्तर है अंगद। तो बाली के पुत्र अंगद ने राम के दूत बनकर रावण को भगवान राम के शरण में आने के लिए बोला था। रामायण के युद्ध में किसके शक्तिवान वार से लक्ष्मण भगवान श्री लक्ष्मण मूर्छित हो गए थे? इसका उत्तर है मेघनाद, जो कि इंद्रजीत के नाम से जाने जाते हैं और वो रावण के पुत्र है। उनके शक्तिवान वार से लक्ष्मण मूर्छित हो गए थे। लक्ष्मण मूर्छित होने के बाद किसने उनका उपचार के लिए सुसेन वैद्य को लेके आए थे? इसका उत्तर है श्री हनुमान। तो लक्ष्मण मूर्छित होने के बाद श्री हनुमान जी ने उनका उपचार के लिए सुसेन वैद्य को लेके आए थे। ये रहा अस्सीवां सवाल, किस वानर ने औषधि ना पहचान के बाद पूरा पर्वत उठा लाया था? इसका उत्तर है भगवान श्री हनुमान जी। तो श्री हनुमान जी ने लक्ष्मण को मूर्छित होने के बाद वो औषधि लाने गए थे और वो औषधि ना पहचानने के वजह से वो पूरा गंधमार्दन पर्वत उठा लाए थे। ये रहा इक्यासीवा सवाल, रामायण के युद्ध में किसने रावण के भाई कुंभकर्ण को मारा था? इसका उत्तर है भगवान श्री राम। तो रामायण के युद्ध में भगवान श्री राम जी ने कुंभकर्ण को मारा था। ये रहा बयासीवा सवाल, रामायण के युद्ध में मेघनाद जो कि रावण के पुत्र थे उनका वध किसने किया था? इसका उत्तर है भगवान लक्ष्मण। तो भगवान लक्ष्मण जी ने मेघनाद का वध किया था।
ये रहा तेयासीवा सवाल, रामायण के युद्ध में रावण का वध किसके हाथ में हुआ था? इसका उत्तर है श्री राम। तो रामायण के युद्ध में रावण का वध भगवान श्री राम के हाथ में हुआ था। ये रहा चौरासीवा सवाल, रावण मरने के बाद किसको लंका का राजा बनाया गया था? इसका उत्तर है विभीषण। तो रावण के भाई विभीषण को रावण मरने के बाद उसको लंका का राजा बनाया गया था। ये रहा अगला सवाल, रामायण का सबसे अंतिम अध्याय का नाम क्या है? इसका उत्तर है उत्तरकांड। तो रामायण का सबसे अंतिम अध्याय का नाम है उत्तरकांड। ये रहा अगला सवाल, हनुमान जी का जन्म, माता सीता का निर्वासन, श्री राम का महाप्रयाण किस रामायण में बोला गया था? इसका उत्तर है वाल्मीकि रामायण। तो ये सब अध्याय वाल्मीकि रामायण में बोला गया था। भगवान राम जी के दो पुत्र का नाम क्या है? इसका उत्तर है लव और कुश। तो भगवान राम जी के दो पुत्र का नाम है लव और कुश। ये रहा अगला सवाल, लव और कुश का जन्म कौन से रामायण में उल्लेख है? इसका उत्तर है वाल्मीकि रामायण। तो लव और कुश का जन्म वाल्मीकि रामायण में उल्लेख है। ये रहा अगला अगला सवाल, वाल्मीकि रामायण किस भाषा में लिखा गया है? इसका उत्तर है संस्कृत। तो वाल्मीकि रामायण संस्कृत भाषा में लिखा गया है। ये रहा अगला सवाल, तुलसीदास जी का रामचरितमानस किस भाषा में लिखा गया है? इसका उत्तर है हिंदी। तो तुलसीदास जी का रामचरितमानस हिंदी भाषा में लिखा गया है। ये रहा अगला सवाल, सबसे प्राचीन यानी पुरातन रामायण किस रामायण को माना जाता है? इसका उत्तर है वाल्मीकि रामायण। तो सबसे पुरातन रामायण वाल्मीकि रामायण को माना जाता है। ये रहा अगला सवाल, भारत में रामायण किस किस भाषा में लिखा गया है? इसका उत्तर है हिंदी, मराठी, बंगला, तेलुगु, तमिल, संस्कृत और ओडिया। इन सब भाषा में भारत में रामायण लिखा गया है। ये रहा तिरानवेवा सवाल, उत्तर भारत में सबसे ज्यादा किस भाषा का रामायण प्रसिद्ध है? इसका उत्तर है तुलसीदास जी के द्वारा हिंदी में रचित रामचरितमानस। तो उत्तर भारत में हिंदी भाषा का रामायण यानी रामचरितमानस प्रसिद्ध है। ये रहा अगला सवाल, रामायण मीमांसा का रचना किसने किया था? इसका उत्तर है स्वामी करपात्री। तो रामायण मीमांसा का रचना स्वामी करपात्री ने किया था। ये रहा क्वेश्चन नंबर 95, संस्कृत में लिखा गया आनंद रामायण, अद्भुत रामायण किसके द्वारा लिखा गया था?
इसका उत्तर है वाल्मीकि। तो संस्कृत में लिखा गया आनंद रामायण, अद्भुत रामायण और वाल्मीकि रामायण श्री वाल्मीकि जी के द्वारा लिखा गया था। ये रहा अगला सवाल, ओडिया भाषा में लिखा हुआ जगमोह जगमोहन रामायण यानी दांडी रामायण किसके द्वारा लिखा गया है? इसका उत्तर है बलराम दास। तो उड़िया के प्रसिद्ध लेखक बलराम दास जी के द्वारा उड़िया भाषा में जगमोहन रामायण यानी दांडी रामायण लिखा गया है। ये रहा अगला सवाल, ओडिया भाषा में लिखा हुआ बिलंका रामायण किसके द्वारा लिखा गया था? इसका उत्तर है भक्त कवि सारला दास। तो उड़िया भाषा में लिखा हुआ बिलंका रामायण भक्त कवि सारला दास जी के द्वारा लिखा गया था। ये रहा अगला सवाल, रघुनाथ रामायणम किस भाषा में लिखा गया है? इसका उत्तर है तेलुगु। तो रघुनाथ रामायणम तेलुगु भाषा में लिखा गया है। ये रहा सवाल नंबर 99, रामचंद्र चरित पुराण किस भाषा में लिखा गया है? इसका उत्तर है कन्नड़। तो कर्नाटक की भाषा कन्नड़ में रामचंद्र चरित पुराण लिखा गया है। ये रहा क्वेश्चन नंबर हंड्रेड यानी इस वीडियो का आखिरी सवाल, भावार्थ रामायण किस भाषा में लिखा गया है? इसका उत्तर है मराठी। तो भावार्थ रामायण मराठी भाषा में लिखा गया है। अगर आप लोगों ने ये वीडियो पूरा शुरू से लेकर अंत तक देख लिए हो तो इन पांच सवाल का उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना, ताकि हम लोग जान पाए कि कितने लोग ये वीडियो को पूरा शुरू से लेके अंत तक देखे हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट आपके ऊपर निर्भर है, पर, पर थोड़ा शेयर कर दीजिए ताकि सब लोग ये रामायण के बारे में जान सके। आजकल की आधुनिक युग होने के कारण हम रामायण के बारे में थोड़ा कम ही जान पा रहे हैं, तो थोड़ा शेयर कर दीजिए और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही ज्ञान पाने के लिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।